प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तस्वीरें इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पोलैंड पहुंच चुके हैं। पोलैंड के वारसॉ में प्रधानमंत्री मोदी इस वक्त पहुंचे हुए हैं। आपको जानकारी दे दें कि इसके बाद पीएम को यूक्रेन भी जाना है और सबकी निगाहें इस वक्त टिकी हुई हैं। हालांकि पोलैंड का जो ये दौरा है ये भी बहुत खास है। 45 साल बाद कोई भारतीय प्रधानमंत्री पोलैंड के दौरे पर पहुंचा है और पहुंचे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, जिनका स्वागत इस वक्त पोलैंड में किया जा रहा है। तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पोलैंड पहुंच चुके हैं, वहां पर उनका स्वागत किया जा रहा है और ये दौरा जो है वो इसलिए खास है क्योंकि 45 साल में कोई ऐसा भारतीय प्रधानमंत्री है जो इस वक्त पहुंचा हुआ है पोलैंड में। पोलैंड में उनका स्वागत भी किया जा रहा है। भारत माता की जय के नारे भी लगे हुए हैं क्योंकि भारतीय समुदाय के लोग जो पोलैंड में रहते हैं वो उनका इंतजार कर रहे हैं, उनके स्वागत का इंतजार कर रहे हैं। दो दिन के दौरे पर पोलैंड पहुंचे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। आपको बताएं कि इससे पहले यानी कि पीएम मोदी से पहले 1979 में मोरारजी देसाई पोलैंड गए थे और आज पीएम मोदी गए हैं। आपको बताएं कि पीएम मोदी ने रवाना होने से पहले ये जरूर कहा कि मैं पोलैंड और यूक्रेन की आधिकारिक यात्रा पर जा रहा हूं। पोलैंड के साथ राजनयिक संबंधों के 70 साल पूरा होने के मौके पर मेरी यात्रा है। पोलैंड मध्य यूरोप का हमारा आर्थिक साझेदार है। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अभी पोलैंड पहुंच गए हैं और जैसा हर जगह देखने को मिलता है कि जहां जहां पीएम जाते हैं विदेशी धरती पर, वहां वहां भारतीय मूल के जो लोग हैं वो पीएम को देखने के लिए इकट्ठा होते हैं और यहां पर भी कुछ ऐसी ही तस्वीरें जरूर देखने को मिल रही हैं। भारत माता की जय के नारे पोलैंड में सुनाई पड़ रहे हैं। पीएम का इंतजार भारतीय समुदाय के लोग कर रहे हैं। पोलैंड के बाद पीएम मोदी 23 अगस्त को यूक्रेन भी जाएंगे और यूक्रेन का ये जो दौरा है पीएम का, ये काफी अहम होगा। इस पर पूरी दुनिया की निगाहें हैं। रशिया यूक्रेन वॉर के बीच यूक्रेन पीएम जा रहे हैं। भारत ने जो एक तटस्थ भूमिका यूक्रेन और रशिया के युद्ध के बीच में निभाई थी, उस भूमिका के दौरान रशिया भी पीएम जा चुके हैं और अब और यूक्रेन भी पीएम जाएंगे 23 अगस्त को। हालांकि 21 और 22 अगस्त को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अभी पोलैंड में रहेंगे और पोलैंड में उनका जो स्वागत है वो फिलहाल किया जा रहा है। पोलैंड यात्रा पीएम कर रहे हैं और 45 साल बाद ऐसा हो रहा है कि कोई भारतीय प्रधानमंत्री जा रहा है पोलैंड में।
અને લાસ્ટ ચાલીસથી બેતાલીસ વર્ષમાં પહેલા પ્રાઇમ મિનિસ્ટર હશે જે પોલેન્ડની વિઝિટ પર છે અને અમે લોકો બધા બહુ ખુશ છે. બધા ભેગા થઈને અહીંયા વડાપ્રધાનનું સ્વાગત કરવા માટે ઊભા છે.
My name is Rahul Sarwa and I'm working in the IT company here uh, since long time. It has been the 10 years and uh, We have been waiting any prime minister to come to the Poland, but it is the my lucky say that I am here and uh, Prime Minister Modi ji is coming, and we are outside here to welcome that. And uh, so it's uh, but unfortunately we could not get the uh, seat inside the uh, the community, and they will address the Indian community. But we are happy, and so that's why we are waiting for them so that we can see them outside, and it is pleasure.
બહુ ગર્વ મહેસૂસ થાય છે કે પ્રધાનમંત્રી મોદીજી આવી રહ્યા છે. પિસ્તાલીસ વર્ષ પછી કોઈ ભારતના પ્રધાનમંત્રી પોલેન્ડમાં આવી રહ્યા છે. એટલું ગર્વ મહેસૂસ થાય છે કે દિલ ખુશ ખુશ થઈ ગયું છે. અને જ્યાં સુધી પ્રધાનમંત્રી પોલેન્ડમાં છે ત્યાં સુધી બધે જ જગ્યાએ અમે લોકો જવાના છીએ એમને જોવા માટે, અને દરેક જગ્યાએ એમની મોદી મોદી કરીને અમે એમની વાહવાહી કરવાના છે પોલેન્ડમાં, અને બહુ જ ગર્વ મહેસૂસ થાય છે.
तो आपने सुना, जो भारतीय समुदाय के लोग हैं, भारतीय तिरंगा पोलैंड में लहरा रहा है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंच गए हैं पोलैंड में। उनका स्वागत एयरपोर्ट पर किया गया है और इंतजार कर रहे हैं। देखिए, जिस होटल में पीएम को ठहरना है उसके बाहर भारतीय समुदाय के लोग इकट्ठा हैं और पीएम का इंतजार कर रहे हैं। आपको बताएं कि पीएम मोदी की ये जो यात्रा है पोलैंड की, ऐसे समय में हो रही है जब दोनों देशों के बीच कूटनीतिक संबंधों की स्थापना के 70 साल पूरे हो चुके हैं।
नमस्कार जी, मेरा नाम प्रदीप्तो मौलिक है। मैं पिछले सैंतीस साल से पोलैंड में हूँ। सैंतीस साल में हम तो वेट करते रह गए जी कि हमारे प्रधानमंत्री आएंगे। अब मैं आपसे जब बात कर रहा हूँ मेरी आवाज़ कांप रही है जो कि फाइनली हमारे प्रिय प्रधानमंत्री पोलैंड आ रहे हैं और हमारे भारतीयों के लिए बहुत गर्व की बात है, क्योंकि पोलैंड में हमें बहुत इज्जत दिया जाता है, पर प्रधानमंत्री जब आते हैं तो क्या कहते हैं, उसके बाद तो चांद लग जाते हैं।
मैं यहाँ पर 10 साल से रह रहा हूँ और मेरा नाम देवदत्त भट्टाचार्य है। आ, क्रैको शहर से आया हूँ, 300 किलोमीटर ड्राइव करके आया हूँ। हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी को ये हमारा सौभाग्य है कि उनके साथ हमारे दर्शन होंगे इस बार। तो काफी तैयारियां हैं, जैसे कि आप लोग सब देख ही सकते हैं।
45 साल बाद भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंचे हैं पोलैंड में, उनका स्वागत वहां पर किया जा रहा है और भारतीय समुदाय के लोग भी पीएम को देखने के लिए एक्साइटेड नजर आ रहे हैं और उनका।